Hello everyone, welcome to Quantsapp. मेरा नाम धर्मेंद्र है। आज हम बात करेंगे Strangle और Straddle strategy के बारे में और देखेंगे कि option buying और option writing के हिसाब से कितना सही हो सकता है और उसमें हमें कितना प्रॉफिट हो सकता है, हम वो भी चेक करेंगे और ये भी डिस्कस करेंगे कि इसके फ़ायदे क्या-क्या हैं, उसके ड्रॉबैक्स क्या-क्या हैं, हमें कब लेना चाहिए कब नहीं लेना चाहिए, हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलिए पहले देखते हैं कि Strangle और Straddle होता क्या है। ठीक है, तो जब भी मैं बात करूं Strangle और Straddle strategy के बारे में, ठीक है, यहाँ पर आपका आता है Strangle, ठीक है, और यहाँ पर आपका आएगा Straddle, ठीक है, Straddle strategy। तो जब मैं Strangle strategy के बारे में बात करता हूँ तो मान लीजिए मेरा स्पॉट है, ठीक है, BankNifty ले लेते हैं, ये पचास हज़ार का मेरा स्पॉट है, ठीक है, कि पचास हज़ार का लेवल है। तो Strangle में लोग क्या करते हैं कि दूर का कॉल ऑप्शन, ठीक है, मैं ऑप्शन बायर के हिसाब से बात कर रहा हूँ कि कॉल ऑप्शन बहुत दूर का और बहुत दूर का पुट ऑप्शन को दोनों को एक साथ बाय करते हैं। मतलब ये है कि यहाँ पर दूर का मान लीजिए जैसे पचास हज़ार पाँच सौ ले लो, ठीक है, वो डिपेंड करता है कि वो लोग कितना स्ट्राइक देखना चाहते हैं, पचास हज़ार पाँच सौ ले सकते हैं, इक्यावन हज़ार का भी लेवल देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मान लीजिए इक्यावन हज़ार का वो लोग बाय कर रहे हैं। ठीक है, यहीं पर सिमिलरली क्या होगा, फोर्टी नाइन फाइव हंड्रेड, ठीक है, या फिर फोर्टी नाइन थाउजेंड का पुट ऑप्शन ये लोग बाय करेंगे और यहाँ पर कॉल ऑप्शन को बाय करेंगे। ठीक है, फायदा क्या होता है इसका कि प्रीमियम आपका कम है, ठीक है, दूर का ओटीएम ले रहे हो, प्रीमियम कम है, और मान लीजिए अगर market एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जाता है तो आपको फायदा होने के चांसेस है। मतलब ये है कि market इधर वेस कहीं पर भी जाए, अगर ऊपर जाता है तो मान लीजिए अगर कॉल ऑप्शन एटीएम हो गया या आईटीएम हो गया तो आपको फायदा दे सकता है, ये वाला का प्रीमियम बहुत ही नीचे गिर जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर आपको फायदा होना शुरू होगा। ठीक है, सिमिलरली यहाँ पर आप देखोगे, यहाँ पर जो है पुट अगर market नीचे जाता है, ठीक है, तो पुट वाले को फायदा होगा, ओके, तो वो जब तक एटीएम नहीं होता तब तक उसमें फायदा नहीं होगा। तो मान लीजिए यहाँ पे जो इसका ऑप्शन का जो है दो सौ है प्राइस, इसका भी दो सौ है, तो कुल मिला के मुझे प्रीमियम कितना देना पड़ रहा है, चार सौ रुपये का, ठीक है, चार सौ रुपये का। तो यहाँ पर मेरा इन्वेस्टमेंट अगर चार सौ के हिसाब से मैं देखूं, दो लॉट मैंने यहाँ पर लिया हुआ है, ठीक है, दो लॉट, तो यहाँ पे इसका मुझे तीन हज़ार, इसका तीन हज़ार, तो कुल मिला के छः हज़ार मेरा हो रहा है दोनों जगह अगर मैंने एक एक लॉट मैंने बाई किया, ठीक है। तो यहाँ पर अगर जब तक इन दोनों का जो वैल्यू है चार सौ के ऊपर नहीं रहता तब तक मैं लॉस में रहूंगा, ठीक है। मतलब इन दोनों का प्रीमियम अभी चाहे market ऊपर जाए चाहे market नीचे जाए, चार सौ एटलीस्ट मुझे प्रीमियम दोनों ऐड होके रहना चाहिए, तभी मैं प्रॉफिटेबल रह सकता हूँ, अदरवाइज मैं वहाँ पर नेगेटिव मेरा रहेगा। ठीक है, Straddle इसके अपोजिट में है। अगर Straddle में बात करूं, जैसे पचास हज़ार का लेवल है, ठीक है। तो Straddle क्या करता है, ये जो एटीएम का जो स्पॉट है, जो पॉट स्पॉट है जहाँ पे स्ट्राइक, वही सेम स्ट्राइक सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे क्या करेंगे, कॉल और पुट दोनों को बाय करेंगे। तो मतलब ये जो एटीएम है, अगर मान लीजिए यहाँ पर चार सौ रुपये का, ठीक है, उसी के आसपास रहेगा ज़्यादातर देखोगे, ठीक है। अगर एक्सपायरी नज़दीक है तो 300 या 200 के आसपास आ जाता है, लेकिन अगर एक्सपायरी थोड़ा दूर है तो मैं देखूंगा कि वो एटीएम का जो कॉल और पुट है उसकी वैल्यू 400 के आसपास रहती है। तो अगर मैं क्या करूंगा, एज ए ऑप्शन बायर मैं दोनों को बाय करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल मेरा प्रीमियम 800 के आसपास मेरा आ जाता है, ठीक है, 800 के आसपास आ जाता है, ऑलराइट। तो मेरा यहाँ पर प्रीमियम मुझे ज़्यादा लग रहा है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा लग रहा है। तो अगर मैं एक लॉट के हिसाब से मैं इसमें अगर मैं चेक करूं तो मुझे दस हज़ार के ऊपर का प्रीमियम है, ओके। तो दस हज़ार का प्रीमियम मेरा इसमें इन्वेस्ट हो रहा है। अभी ये है कि अगर market किसी भी डायरेक्शन में अगर जाता है, अभी एटीएम का है, वोलेटिलिटी उसमें काफ़ी ज़्यादा होती है, तो market अगर जिस डायरेक्शन में जाएगा मुझे उसमें फ़ायदा होने के चांसेस हैं। दोनों ही जो ट्रेड है वो इस हिसाब से लिया जाता है कि market किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जाएगा तो मुझे फ़ायदा होगा, क्योंकि मुझे पता नहीं कि कौन से डायरेक्शन में जा सकता है, ठीक है। तो ऑप्शन बायर का सोचना ये होता है। अभी ये जो स्ट्रैटेजी है ये फ़ायदेमंद कब हो सकती है ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। अगर market सिर्फ वन डायरेक्शन पकड़ता है, वन डायरेक्शन, और वो भी देखो कम से कम हजार पॉइंट का मूव करता है तो फायदेमंद हो सकता है, ठीक है। क्योंकि यहाँ से डिफरेंस देखिए, ये मैंने पचास हज़ार पाँच सौ का लिया है, ये उन्नीस forty nine thousand five hundred का है, उनचास हज़ार पाँच सौ। तो यहाँ से अगर ये यहाँ पे पाँच सौ पॉइंट, फिर उसके आगे जाके पाँच सौ और ज़्यादा है, मतलब यहाँ पर फोर्टी नाइन थाउजेंड पे जा रहा है, तब जाके ये दो सौ वाला जो प्रीमियम है वो चार सौ या पाँच सौ हो जाएगा, तब जाके मेरा फायदेमंद हो सकता है, ठीक है। बात को समझिए, यहाँ पर market अगर वन डायरेक्शन में जाता तो ही मेरा फायदा होगा। यहाँ पर भी देखिए, अगर यहाँ पे वन डायरेक्शन में जाएगा, मान लीजिए जैसे कॉल ऑप्शन है, तो ये 400 बढ़ के 800 होगा या 900 होगा, तब जाके मेरा फायदा होगा, क्योंकि दोनों का प्रीमियम ऐड करके मेरा 800 हो रहा है, ठीक है। तो market का वन डायरेक्शन में जाना बहुत जरूरी है। अभी ये वन डायरेक्शन कब होता है, ठीक है, वन डायरेक्शन कब होता है वो भी जानना बहुत जरूरी है, ठीक है। एक डायरेक्शन सिर्फ कुछ खास दिन पर ही होता है, जैसे मैंने कहा इलेक्शन, ठीक है, लोकसभा का इलेक्शन हो गया, या फिर कोई एक मॉनेटरी पॉलिसी आई, आरबीआई पॉलिसी, मतलब आरबीआई ने कुछ डिसीजन लिया, उसके हिसाब से आ सकता है, ठीक है। तीसरा हो गया आपका बजट, या फिर कोई आप देख लीजिए इंटरनेशनल न्यूज हो गई, इंटरनेशनल न्यूज़ मतलब जैसे आप देखोगे यूएस के जो फेडरल रिजर्व बैंक है उसने कुछ इंटरेस्ट रेट जो है वो बढ़ाए या घटाए, फिर आप उनका क्रूड ऑयल फ्यूचर है उसमें भी ट्रेडिंग में कुछ चेंजेस आए हैं, तो उसके हिसाब से आपको मिलेगा कि मार्केट कोई एक वन डायरेक्शन पकड़ सकता है, ठीक है, कोई एक वन डायरेक्शन पकड़ सकता है, तभी मेरा फायदा होगा। अभी बात करते हैं optionselling के बारे में, ठीक है। ये तो option buying हो गया, ठीक है। तो जब मैं optionselling के बारे में बात कर रहा हूं, ठीक है, ठीक है, तो भी कुछ खास डिफरेंस नहीं है, क्योंकि अगर ये मेरा स्पॉट है, मैं दूर का कॉल और पुट को सेल कर रहा हूं, तो ये भी मेरा Strangle हो गया, राइट। और वहीं पर Straddle में मैं स्पॉट का मतलब यहीं का सीई और पीई मैं सेल कर रहा हूं, ठीक है। लेकिन यहां पर बायर के मुकाबले सेलर को एक ही फायदा है कि टाइम डिके का उनको फायदा होता है, ठीक है, टाइम डिके के हिसाब से बहुत फायदा होता है। अब इनको ये वेट करने का जरूरत नहीं होता है कि कोई अच्छा स्पेशल डे हो, इलेक्शंस हो गया, ठीक है, या फिर आप देखोगे जो भी मैंने आपको पॉइंट्स बताए इंटरनेशनल न्यूज़ हो गया, वो सब हो गए, क्योंकि मार्केट आप देखोगे ज़्यादा ज़्यादातर टाइम साइडवेज रहता है, तो साइडवेज में टाइम डीके बहुत ज़्यादा होता है, तो इनको टाइम डीके का फ़ायदा आपको मिलेगा, ठीक है। तो, अ, Straddle वालों को भी मिलेगा और Strangle वालों को भी मिलता है, क्योंकि दूर का ऑप्शन है, वहाँ पे मार्केट उतना मूव नहीं करेगा, तो वहाँ पर उनको जो उन्होंने Strangle अपनाया उनको फ़ायदा मिलेगा। Straddle में भी यही चीज़ होता है, काफ़ी देर तक वो साइडवेज रह रहा है तो ज़रूर है कि वो टोटल मिला के 800 का प्रीमियम वो गिर के 700 तो हो ही जाता है, तो उनको 100 पॉइंट का उनको मिल जाता है, ठीक है। अभी प्रॉब्लम ये आती है कि मैं अगर ब्लाइंडली जाके फॉलो करूंगा तो मेरा काफ़ी लॉस होगा, क्योंकि एज ए ऑप्शन सेलर आपको जो प्रॉफिट है वो लिमिटेड होता है और लॉस बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि अगर मार्केट एक वन डायरेक्शन अगर उसने पकड़ लिया तो काफ़ी ज़्यादा नुकसान होगा, ठीक है। तो इस चीज़ से बचने के लिए हम यूज़ करेंगे option writer tool, ठीक है। अभी हम option writer tool पे क्यों जा रहे हैं, क्योंकि option writer tool क्या करेगा, आपका जो प्रॉब्लम होती है ना कि रेंज आइडेंटिफाई करो, मुझे स्ट्रेटेजी लेनी चाहिए कि नहीं, Strangle जाना चाहिए कि नहीं, वो आपको वहाँ पर आइडेंटिफाई करके देता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम ट्रेडिंग में जाएंगे, ट्रेडिंग में जाकर option writer tool select करेंगे, ठीक है। तो option writer tool जो है ये आपको एक पर्टिकुलर रेंज ऑलरेडी आइडेंटिफाई करके देता है कि इस रेंज में आप सेलिंग कर सकते हो, इस रेंज में आप सेलिंग कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे आपको बताएगा जैसे अपर बाउंड लेवल जो है ये है और लोअर वाला ये है। जैसे अपर वाला यहाँ पर आप देख सकते हो 1246 है और लोअर वाला 1200 है। तो मतलब अकॉर्डिंग टू डेटा ये मानना है कि 1246 और 1200 के बीच में रहने की संभावना ज़्यादा है, तो मैं यहाँ पर Straddle या Strangle दोनों ही बना सकता हूँ, ठीक है। अभी इसमें कंडीशन क्या होता है मुझे ये देखना है, जैसे ये मैंने 26 सितंबर का मैंने एक्सपायरी लिया हुआ है, ठीक है। ये जो रेंज है ये हर एक डे के हिसाब से चेंज होता है। तो मान लीजिए आपको सेल करके एक हफ्ता तक रुकना है, तो हम क्या करेंगे, एक हफ्ते का हम देखेंगे इसमें, ठीक है, डेटा चेंज हो जाएगा एक हफ्ते बाद का। तो यहाँ पर मुझे देखना है कि इसमें मुझे डेटा मिलता है कि नहीं, ठीक है, जस्ट अ मिनट। हम्म, तो मुझे डेटा के हिसाब से देखना है कि मुझे इसमें सेलिंग करना चाहिए कि नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सिग्नल बताएगा कि आपको सेलिंग करना है या नहीं, ठीक है। अभी यहाँ मैंने टाटा कंज्यूमर लिया है, ठीक है। यहाँ पर आपको कौन सा कॉल और कौन सा पुट ऑप्शन सेल करना है वो आपको बताया जाएगा, ठीक है। आपको यहाँ पर चुनने की जरूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिकली आपको इसी रेंज के बीच का कॉल और पुट आपको सेल करने बता देगा कि यहाँ पर आपको ये वाला कॉल और पुट इस प्राइस पे सेल करना है, ठीक है। अभी यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज देखने की जरूरत है कि मुझे यहाँ पर ग्रीन सिग्नल दे रहा है कि नहीं। यहाँ पर येलो सिग्नल है, मतलब इसने अभी ग्रीन सिग्नल नहीं दिया है कि आप इसको सेल कीजिए, ठीक है। तो मुझे वही स्टॉक को सेल करना है जिसमें मुझे ग्रीन सिग्नल देगा। ग्रीन सिग्नल कब देगा? जब उसमें आपका profit one is to one ratio होगा, at least one is to one या उससे ज्यादा होगा, तो ही यहां पर ग्रीन देगा। देखिए कितनी उम्दा बात है। नहीं तो हम क्या करेंगे कि वहां पर कहीं पर भी जाके हम सेलिंग करते हैं, किसी भी स्टॉक को सेल करते हैं, यहाँ पर आपको वही वही इसी स्टॉक में ग्रीन सिग्नल देगा जिसमें आपका प्रॉफिट होने के चांसेस ज़्यादा हैं, ठीक है। और यहाँ पर आपको और भी पैरामीटर्स हैं, ठीक है, I V R, I V P, theta speed, gamma risk, ये भी है। तो इसमें अगर मुझे ज़्यादा ग्रीन दिखते हैं, आउट ऑफ फाइव पैरामीटर्स मुझे वहाँ पर तीन ग्रीन दिखते हैं, तो मैं क्या करूँगा, मैं अपना लॉट साइज भी इंक्रीज कर सकता हूँ, ठीक है, लॉट को मैं बढ़ा सकता हूँ क्योंकि ये मुझे हेल्प करेगा पोजीशन साइजिंग में, ठीक है। अभी मुझे ये देखना है कि इस स्टॉक में है या नहीं, और प्लस किस स्टॉक में आने की संभावना है, ठीक है। तो अभी इस स्टॉक में मैंने देखा कि मुझे टाटा कंज्यूमर में कहीं पर भी नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो कौन से स्टॉक में मिलेगा, तो उसके लिए हम जाएंगे सेलेक्टर में, ऊपर जो ऑप्शन है सेलेक्टर को क्लिक करिए, ठीक है। यहाँ पर हम क्या करेंगे, आईवीआर के या आईवीपी के हिसाब से आप इसको फिल्टर करिए, ठीक है। तो आईवीपी देखिए जिसका सेवेंटीज के ऊपर है, ठीक है। और उसी में मुझे क्या देखना है कि वो ऑसिलेटिंग, उसका ट्रेंड जो है वो ऑसिलेटिंग मोड पे होना चाहिए, तभी मेरा फायदेमंद होगा। तो यहाँ पर देखिए जितने भी ऑसिलेटिंग मोड है मैं इसमें ट्रेड बना सकता हूँ। जैसे चंबल फर्टिलाइजर है, आईएनडी होटल है, टाटा मोटर्स है। तो अगर मैं चंबल फर्टिलाइजर को क्लिक करूंगा तो मैं इसमें चेक करता हूं कि मुझे कहीं पर भी ग्रीन सिग्नल दिख रहा है, ठीक है, रेड दिख रहा है, ये देखिए अभी ग्रीन मुझे कहाँ दिखा, यहाँ मुझे ग्रीन दिख रहा है, ठीक है। कौन सा ये कि अगर मैं इसको 12 दिन के लिए होल्ड करता हूँ, 26 सितंबर का एक्सपायरी है, तो मुझे ग्रीन दिख रहा है कि मुझे ये वाला कॉल और ये वाले पुट को सेल करना चाहिए, ठीक है, ये प्राइस, ये प्राइस पे सेल करना चाहिए। तो मुझे यहाँ पर 21,945 का प्रॉफिट होने का चांसेस है, ठीक है। तो इस हिसाब से मैं अपना ट्रेड बना सकता हूँ, ठीक है। आप इसमें फिल्टर भी देख, यहाँ पर देख सकते हो कि कहाँ पर आपका लॉसेस कितना हो सकता है। तो यहाँ पर ये जो लॉसेस है आप इसके हिसाब से अपना एसएल लगा सकते हो। यहाँ पर एसएल तो बताया गया है कि यहाँ पर जैसे कि 16,800 का लॉस होता है तो एग्जिट करना चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो उतना लॉस आप बेयर कर सकते हो। अगर यहाँ पर 8,000, यहाँ पर 13,000 का लॉस मुझे दिख रहा है तो उसके हिसाब से आप अपना लॉस का क्षमता ब-, बढ़ा सकते हो। तो देखिए अभी जैसे यहाँ पे ऑन the okay, यहाँ पर मुझे 12वें दिन की बात की जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि प्रॉफिट फैक्टर आपका बढ़ चुका है, ये 21,000, 12,000, फिर फिफ्टीन, 1500, फिर 20,000 ऐसा दिख रहा है, ठीक है। तो इसके हिसाब से आप ये डिसाइड कर सकते हो कि आपको ये ट्रेड लेना चाहिए कि नहीं, ठीक है। सिमिलरली इसको अगर मैं आगे इंक्रीज करता हूँ तो क्या मेरा प्रॉफिट फैक्टर है? नहीं, मुझे आगे होल्ड करने के लिए नहीं बोल रहा है, तो मैं आगे होल्ड बिल्कुल नहीं करूँगा, ओके। तो इस, इस, इस तरीके से मैं यहाँ पर स्टॉक को सेलेक्ट कर सकता हूँ, ठीक है। बाकी अगर मैं स्टॉक देखूँ जैसे Nifty BankNifty है, ठीक है, फिर मैं A B F R L, A B F R L को देख लेता हूँ, ठीक है, कि A B F R L मुझे कहीं पर भी ग्रीन मिल रहा है, बिल्कुल नहीं मिल रहा है, ठीक है। अगेन मैं जाऊँगा यहाँ पर आई वी आर या आई वी पी के हिसाब से मुझे उसमें उसको फिल्टर करना है। मिड कैप Nifty को देख लेते हैं, ठीक है, ऑलराइट, मिड कैप Nifty को, जी हाँ, मिड कैप Nifty मुझे दिख रहा है, ठीक है, कि यहाँ पर मुझे ग्रीन सिग्नल है, तो मैं, मैं मिड कैप Nifty में मैं ट्रेड बना सकता हूँ, ठीक है। I am sorry, जरा सा चार्ट यहाँ पर अपीयर नहीं हो रहा है, जस्ट अ मिनट, चलिए हम दूसरा देख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे ऑसिलेटिंग मोड पे I N D था, जायडस लाइफ है, जायडस लाइफ देख लेते हैं, ठीक है। ओके ओके, जायडस लाइफ को 26 सितंबर के हिसाब से देखते हैं, तो जायडस लाइफ में नो, जायडस लाइफ में भी मुझे नहीं दिख रहा है। तो इससे क्या होता है ना कि आपको स्टॉक फिल्ट्रेशन में हेल्प मिलती है, आप ब्लाइंडली जाके किसी पर्टिकुलर स्टॉक को नहीं देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे, यहाँ पे इजीली आप इसको इंट्राडे एक्सपायरी के हिसाब से आप इसमें ले सकते हो, ठीक है। एक्सपायरी के हिसाब से अगर फिल्टर करोगे तो एक्सपायरी के हिसाब से मिलेगा, ठीक है, और आप, अ, इंट्राडे के हिसाब से करोगे तो इंट्राडे का भी आपको फिल्टर मिल जाएगा, ठीक है। तो जिसमें आपको ग्रीन सिग्नल मिलता है उसी में मुझे ट्रेड बनाना चाहिए। तो ये था Strangle और Straddle के हिसाब से स्ट्रैटेजी। हमने बाइंग का भी ऑप्शन देखा, हमने सेलिंग का भी ऑप्शन देखा, दोनों में आपके रिस्क के हिसाब से जो आपको अच्छा लगता है आप उसको चुन सकते हो, ठीक है। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिए। टूल के बारे में जानकारी चाहिए तो ऊपर दिए गए नंबर पे आप कॉल करके पूरी जानकारी हासिल कर सकते हो। मैं धर्मेंद्र राजभर, आपका धन्यवाद।